हेलो एवरीवन, नमस्ते। तो आज मैं जो ये रीडिंग करने जा रही हूँ गाइस, वो 14 जनवरी 1994 बर्न पीपल के लिए होगा। तो यहाँ पे मैं एक्सप्लेन करूँगी about your future financial condition, आपका करियर कैसा रहेगा और आपके फ्यूचर स्पाउस के बारे में भी एक इन डिटेल डिस्क्रिप्शन दे दूँगी गाइस। अगर इन शॉर्ट बताने जाऊँ तो आपके पास्ट, प्रेजेंट एंड फ्यूचर में आपकी Niyati में क्या लिखा है, हर एक चीज़ के बारे में आज हम लोग इन डिटेल में बात करेंगे, ठीक है गाइस। सो ये जो रीडिंग मैं करने जा रही हूँ ये timeless है, general reading भी है और ये फॉर बोथ मेल्स और फीमेल्स हर किसी के लिए है। और मेरे जितने भी रीडिंग्स होते हैं ना गाइस, सारे ही timeless होते हैं और general reading भी होते हैं। तो आप लोग जब भी चाहो मेरे जिस भी रीडिंग को रेफर कर सकते हो अकॉर्डिंग टू your problems और आप लोगों को उसका सोल्यूशन मिल जाएगा गाइस। और मेरी ब्लेसिंग्स हमेशा आप लोगों के साथ ही रहती है और आगे भी रहेगी। तो आप लोग भी सपोर्ट दिखाओ, जितना ज़्यादा हो सके आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि मुझे भी एक मोटिवेशन मिले और मैं भी बहुत सारे न्यू न्यू टॉपिक्स के ऊपर रीडिंग कर पाऊँ एंड आपकी लाइफ में छोटी सी प्यारी सी हेल्प ला पाऊँ गाइस। सो अभी हम देखते हैं कि आपके कार्ड्स क्या-क्या आए हैं। तो यहाँ पे मैंने आप लोगों के लिए दो कार्ड्स निकाले हुए हैं। The hermit का कार्ड है इन रिवर्स में एंड सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड है इन रिवर्स में, ठीक है गाइस। सो गाइस, पहले मैं आपके पास्ट एंड करंट सिचुएशन के बारे में एक स्लाइड सा इंट्रो दे दूंगी गाइस, ताकि आपको पता चले कि हाँ मेरे पास्ट में ये सब चल रहा था, प्रेजेंट में ये सब हो रहा है और मेरी Niyati में, मेरे फ्यूचर में ये सब लिखा है, ठीक है गाइस। तो उस हिसाब से मैं बताऊंगी और पहले मैं आपके करियर और फाइनेंस के बारे में बताऊंगी एंड उसके बाद आपके लव लाइफ के बारे में हर एक डिटेल बात बता दूंगी गाइस। तो जहां बात करूं मैं आपके पास्ट और प्रेजेंट सिचुएशन की, तो मुझे ऐसा फील हो रहा है कि आप ज़्यादातर किसी से बातचीत नहीं कर रहे हो, बहुत ही ज़्यादा अलग थलग रहना शुरू कर दिया है आपने। जैसे बोलते हैं ना आइसोलेशन में चला जाना, तो आप उस तरह से अपनी लाइफ को बिता रहे हो। फ्रेंड्स के साथ भी कभी-कभार आपका मिलना जुलना होता है या फिर फ़ोन में बात कर लिया, तो वही चीज़ मुझे फील हो रही है कि आप बहुत ज़्यादा एक लोनर इंसान बन चुके हो। आप खुद ही ऐसा फील कर रहे हो अभी कि आप एक लोनर हो, जो कि मुझे ऐसा फील नहीं हो रहा है, नहीं हो रहा है एग्जैक्टली कि आप एक लोनर इंसान हो।
मीन्स पता नहीं क्यों मुझे ऐसा फील हो रहा है कि आपको लाइफ जीना पसंद है, आपको घूमना पसंद है, आपको ट्रैवल करना पसंद है, न्यू न्यू प्लेसेस देखने का शौक है आपको, न्यू न्यू कुजीन्स ट्राई करना आपको अच्छा लगता है। तो आप एक ऐसे इंसान हो ना जो अपनी लाइफ को जीना चाहता है, जो हर एक सेकंड को महसूस करना चाहता है। शायद आप, एक चीज़ मुझे अभी सडन दिखा, एक चैनल मैसेज है, शायद आप लोग पास्ट में कहीं गए हुए थे अपने फ्रेंड्स के साथ, एक हिली एरिया में आप खड़े हो एंड आप स्मेल कर रहे हो एयर को, ठीक है, आप महसूस कर रहे हो हवा को। तो शायद आप एक ऐसे इंसान हो जो कि खुली जगह हवाओं को महसूस करना जिसे ना बहुत ज़्यादा पसंद है, अच्छा लगता है जिसे। तो आप एक ऐसे इंसान हो गाइस जो कि अपनी ज़िंदगी को पूरी तरह से खुल के जीना चाहते हो, एक फ्रीडम लविंग पर्सन हो। लेकिन लेकिन because of your past experience, चाहे वो एक्सपीरियंस किसी भी चीज़ को लेके हो जाए, यहाँ पे दो सिचुएशन दिख रहा है गाइस मुझे। कुछ लोगों के लिए मुझे ऐसा फील हो रहा है दैट आपकी खुद की फैमिली के कुछ इश्यू है, ठीक है। एंड सेकंड सिनेरियो ये मुझे दिख रहा है शायद आपके पास्ट में कोई पर्सन आपके लवर थे जिनके साथ आपका बना नहीं, ठीक है। तो ये दो सिचुएशन हो सकते हैं, इससे जो भी आपको रेजोनेट करता है आप उस हिसाब से इस रीडिंग को आगे देख सकते हो, ठीक है गाइस। तो मुझे ऐसा फील हो रहा है चाहे वो रीज़न आपकी खुद की फैमिली की वजह से हो या फिर आपके कोई पास्ट लवर की वजह से हो, लेकिन आपका दिल दुखा है। जिनको आपने दिल से भरोसा करा ना, उसने ही दिल तोड़ा। And because of that reason आपने अपने नेचर को ही ऐसे ढाल लिया है अभी जहाँ पे कि आप दूसरों को अपने लाइफ में एंटर करने देना नहीं चाहते हो। अलग ढलग रह रहे हो, किसी से बातचीत नहीं कर रहे हो, इन शॉर्ट आप अपनी लाइफ नहीं जी रहे हो। आप जो इंसान हो ना उसका ऑपोजिट मुझे यहाँ पे दिख रहा है। आप ऐसे यहाँ पे मुझे सिर्फ ब्लॉकिंग दिख रहा है गाइस, सिर्फ और सिर्फ ब्लॉकेज है आपके लाइफ में। एंड you know what कि वो ब्लॉकेज कौन हटा सकता है? आप खुद, कोई दूसरा नहीं, कोई भी दूसरा नहीं, ना ही मैं, ना ही आपके कोई फ्रेंड्स, ना ही कोई आ, आपके कोई शुभचिंतक, ठीक है। मैं सजेशन दे सकती हूँ आपको, लेकिन रास्ते पे चलना तो आपको ही पड़ेगा, ठीक है गाइस। तो एक चीज़ मैं बताना चाहूँगी आपको, लाइफ एक बार मिली है, उसे इस तरह से ना वेस्ट मत करो। जब बहुत ज़्यादा टाइम बीत जाएगा ना तो आप यही सोचोगे कि काश मैंने उस टाइम पे अपनी लाइफ जी होती, पछताओगे गाइस। तो जो मोमेंट है हाथ में उसे जियो, लाइफ को फुल्ली इंजॉय करो। जो हो गया ना उसे बदल तो नहीं सकते हो, चाहे वो खुद के फैमिली से रिलेटेड कुछ इश्यू हो या फिर पास्ट लव से रिलेटेड कुछ इश्यू हो।
खुद के ऊपर फोकस करो गाइस, ठीक है। तो अभी हम बात करते हैं आपके करियर की और फाइनेंस की, उसके बाद लव लाइफ की बात करेंगे। तो गाइस जहाँ मुझे फील हो रहा है आपके करियर लाइफ में, चाहे आप स्टूडेंट हो या फिर एक एम्प्लॉय हो, आप ज़्यादातर ना अकेले में काम करना पसंद करते हो। आप टीम में ना रह के काम करना आपको अच्छा नहीं लगता। मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि आप काम नहीं करते हो, टीम में करते हो, लेकिन आपके मन के अकॉर्डिंग आप अकेले काम को हैंडल करना आपको बड़ा अच्छा लगता है सीरियसली, और आप काम को बहुत आसानी से कर भी लेते हो। काबिलियत तो गाइस मुझे आपके अंदर कूट कूट के दिख रही है। आप एक मल्टीटास्कर हो। अगर आप अभी मल्टीटास्किंग नहीं करते हो, एक टाइम में कई सारे काम को हैंडल नहीं करते हो, तो फ्यूचर में आप एक मल्टीटास्कर बन जाओगे। आपका खुद का एक जॉब होगा, वो मुझे फील हो रहा है। एंड एट ए टाइम आप अपने फ्रेंड्स के साथ मिलके कोई एक दूसरा काम कर रहे हो, तो आप एक काम एक जॉब में बंधे हुए नहीं रहोगे इस फ्यूचर में। ग्रोथ है, सक्सेस है, पैसा, प्रॉपर्टी आप खुद कमाओगे, आपको किसी के ऊपर डिपेंड होके रहने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और फाइनेंस की अगर मैं बात करने जाऊं तो अभी भी आपके अंदर वो क्वालिटी जिसे बोलते हैं ना बजटिंग का, वो आपके अंदर है, जैसे कि खून में ही है। शायद आपके फैमिली में कोई एक पर्सन है जो कि फाइनेंस से रिलेटेड है एंड आपको उसी इंसान से ये क्वालिटी मिला है, या फिर आपने बचपन में ही उनको काम करते हुए देखा है एंड फ्रॉम that time आपने वो सब चीज़ें सीख ली है, तो आपको पैसों की वैल्यू पता है, आप अननेसेसरी पैसे उड़ाते नहीं हो, आप पैसे सेव करते हो, आप एक सेवर हो। लेकिन हाँ, आपको शायद ब्रांडेड चीज़ों का शौक है जो कि लगभग हर किसी को होता है, तो आप फ्यूचर में बहुत सारे ब्रांडेड प्रोडक्ट्स यूज़ भी करोगे। एंड वन थिंग सडन मुझे एक, एक चीज़ दिखा, तो ये एक चैनल मैसेज है आप लोगों के लिए कि फ्यूचर में, फ्यूचर में आफ्टर फोर टू सेवन इयर्स या मैक्स एट इयर्स के बाद आपकी एक फ्रेंचाइजिंग होगी, आप खुद खोलोगे। हाँ, एक इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स रिलेटेड, ठीक है, फोर टू एट इयर्स, ठीक है, किसी के लिए चार साल, किसी के लिए पाँच साल, क्योंकि गाइस ये रीडिंग जो होता है ना, ये general reading होता है, तो कई सारे एज ग्रुप्स के लोग देखते रहते हैं। शायद कोई अठारह उन्नीस साल का इंसान भी देख रहा होगा, तो उसके लिए थोड़ा लेट में, कोई अगर आप पच्चीस से अट्ठाईस साल के अंदर आप देख रहे हो तो आपके लिए जल्दी कोई काम आप शुरू करने वाले हो, तो चार से आठ साल, ठीक है, वो मुझे दिख रहा है, ठीक है। तो करियर और फाइनेंस तो फ्यूचर में आपका कमाल का है गाइस, मतलब ग्रोथ तो बहुत ज़्यादा है, बहुत ही ज़्यादा इंडिपेंडेंट लाइफ आप जीने वाले हो। और हाँ, एक चीज़ मुझे अभी दिख रहा है दैट शायद आप कहीं एक दूसरे प्लेस में ट्रैवल करके जाने वाले हो, एक जगह छोड़ के दूसरी जगह जा रहे हो। कुछ लोगों के लिए मुझे ये फील हो रहा है दैट आप अपने घर को छोड़ के कोई एक दूसरी जगह जा रहे हो, कोई भी रीज़न से, आइदर आपका कहीं स्टडी के रिलेटेड या करियर के रिलेटेड। कुछ लोगों के लिए मुझे ये फील हो रहा है दैट आपकी खुद की फैमिली के साथ नहीं बनती है and you are leaving your family, लेकिन आप दूर जा रहे हो फैमिली से। कोई भी कारण हो सकता है गाइस, पढ़ाई के लिए या जॉब के लिए, या फिर आप खुद की फैमिली को छोड़ रहे हो, कुछ ना कुछ इश्यू है, लेकिन आप घर छोड़ रहे हो और एक इंडिपेंडेंट लाइफ जीना शुरू कर रहे हो, क्योंकि मुझे यहाँ पे दिख रहा है फॉरवर्ड, ठीक है, एंड मूविंग ऑन। तो आप अपने पास्ट को भुला के आगे बढ़ने की कोशिश करोगे ही करोगे। कुछ लोगों के लिए मुझे ये फील हो रहा है दैट आप कर चुके हो, तो जो कि बहुत ही बेस्ट चीज़ है गाइस आप लोगों के लिए। अगर आप लोगों ने पास्ट में कभी भी किसी को डेट करा है, कभी भी सपोज आपने किया है, मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि सिर्फ जिन्होंने ये डेट किया है उनके लिए ये रीडिंग है, नो, जो सिंगल्स है ये रीडिंग उनके लिए भी है, जिन्होंने डेट किया है ये रीडिंग उनके लिए भी है, ठीक है गाइस। तो अगर आपने पास्ट में कभी किसी को डेट किया है तो उस इंसान को आप भुला दो, अगर आपका ब्रेकअप हो चुका है तो। अगर आप ब्रेकअप के बाद भी उसी इंसान को मन में बसाए हुए हो, नहीं वो मेरा पहला प्यार था, ये था वो था, तो आपका रियल प्यार आपके लाइफ में आ नहीं पाएगा, ठीक है। तो जब तक आप अपने पास्ट को नहीं छोड़ते हो, प्रेजेंट में आप जी नहीं पाओगे, कोई इंसान आपके लाइफ में आ नहीं पाएगा, ठीक है गाइस। और अगर आप सिंगल हो, आपने कभी किसी को डेट नहीं करा है, तो पहले आपको अपने पास्ट के कुछ बैड थॉट्स, चाहे वो किसी से रिलेटेड हो, आपकी अगर खुद की फैमिली के साथ नहीं बनती थी, कुछ प्रॉब्लम्स था, तो आपको वो सब चीज़ें भूलनी पड़ेगी। अगर आप भूलोगे तभी जाके आप अपने फ्यूचर में आगे बढ़ पाओगे गाइस, ठीक है। अभी हम आते हैं आपके लव लाइफ में, जहाँ पे कि आप खुद किसी को अपने लाइफ में अभी एंटर करने देना नहीं चाहते हो। आपको ऐसा फील हो रहा है कि आप बहुत ज़्यादा बोरिंग इंसान हो, आप रोमांटिक नहीं हो, एंड um, शायद कोई इंसान आपके लिए बना ही नहीं है, आप ऐसा फील करते हो। लेकिन गाइस एक चीज़ बता दूं, कई सारे लोग हैं जो कि आपको बेहद पसंद करते हैं। आप जो सोचते हो ना कि मैं अलग ढलग रहता हूँ या रहती हूँ एंड uh, uh, मैं थोड़ा एक्साइट एक्साइटमेंट टाइप का इंसान नहीं हूँ, मीन्स आपको ऐसा फील होता है गाइस, ठीक है। लेकिन एक्चुअल में जो ऑपोजिट जेंडर के लोग हैं वो बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव फील करते हैं आपकी तरफ।
तो अब हाँ साइंस मैंने नहीं बताया। यहाँ पे आप या फिर आपके होने वाले स्पाउस जो हैं वो अर्थ साइन के हो सकते हैं, टेरस, वर्गो, कैप्रिकॉन। वर्गो यहाँ पे स्ट्रांगली रिफ्लेक्ट कर रहा है कार्ड्स पे, या फिर वाटर साइन के हो सकते हो, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस। तो यहाँ पे आपके बर्थ डेट में या फिर आपके होने वाले स्पाउस के बर्थ डेट में एसेंडेंट साइन, सन साइन या मून साइन जो रहेगा वो अर्थ साइन से ही रिलेटेड होगा या फिर वाटर साइन से रिलेटेड होने के चांसेस है। एंड कुछ लोगों के लिए मुझे आप लोग एरीज भी दिख रहे हो, शायद आपके सेवेंथ हाउस में एरीज है, एरीज साइन है, ठीक है, वो दिखा पता नहीं क्यों सडन। यहाँ पे मैंने कुछ एक्स्ट्रा कार्ड्स निकाला हुआ है गाइस। तो पहला तो है आप खुद सोच रहे हो कि नो, मेरे लाइफ में कुछ सही नहीं होगा, सब गलत है, मेरे लिए कोई बना ही नहीं है, लाइक that, ठीक है। एंड ये सब चीज़ें आपके दिमाग में है। आपके लाइफ में एक यूनियन, एक पार्टनरशिप वेट कर रहा है guys. You know what, yes का कार्ड आया है। एंड इस तरह का सिचुएशन ना बहुत रेयर कंडीशन में आता है टैरो कार्ड रीडिंग्स में, जहाँ पे कि येस एंड नो का कार्ड एट ए टाइम आ गया है, ठीक है। तो जो नो है ना वो मुझे फील हो रहा है कि ये आपके दिमाग में है, आपके दिमाग की पैदाइश है नो। आप खुद सोच रहे हो कि नहीं, सब गलत है, सब गलत हो चुका है, अब कुछ सही नहीं होगा। लेकिन गाइस डिवाइन खुद आपको बता रही है कि यस, आपके लाइफ में सब कुछ सही होने वाला है, पॉजिटिविटी आने वाली है। आप जैसे अपनी लाइफ को जीना चाहते थे ना, आप वैसी लाइफ जियोगे, आप ट्रैवल करोगे फ्रेंड्स के साथ, टाइम स्पेंड करोगे, एक लव पार्टनर आपके लिए आएंगे, यूनियन एंड पार्टनरशिप है, एक ट्रू लव है आपके लाइफ में। उनके साथ घर बसाओगे, आपके बच्चे होंगे, एक फैमिली होगी आपकी। एंड जिस इंसान के साथ आपकी शादी होगी, आपके फ्यूचर के जो स्पाउस होंगे, उनके कुछ स्पेसिफिकेशंस। पहले तो वो इंसान सिंगल होंगे जब आप उनसे मिलोगे। नेचर वाइज बहुत ही ज़्यादा प्रैक्टिकल एंड लॉजिकल साइड से होंगे वो। स्ट्रॉन्ग एथलेटिक बॉडी, फिजिक कमाल का होगा, अपने हेल्थ को लेके, अपने डाइट्स को लेके वो बहुत ज़्यादा सीरियस रहेंगे, दिखने में अट्रैक्टिव लगेंगे। एंड uh, कुछ लोगों के लिए मुझे आपके पर्सन व्हीटिश कॉम्प्लेक्शन के दिख रहे हैं। कुछ लोगों के लिए ट्वेंटी परसेंट लोगों के लिए मुझे आपके पर्सन थोड़े फेयर साइड से दिख रहा है। हो सकता है वो गुजराती हो, ब्राह्मण हो या फिर uh, मुस्लिम हो, लेकिन कास्ट थोड़ा अलग होगा, कल्चरल डिफरेंस रहेगा, ठीक है। फैमिली का थोड़ा इशू मुझे दिख रहा है जहाँ पे कि you know कि पेरेंट्स क्या बोलते हैं कि नहीं वो लोग कल्चर वाइज हमसे अलग हैं, लाइक that, थोड़ा इशू होगा ही होगा। एंड नेचर वाइज बहुत ही ज़्यादा कॉन्फिडेंट साइड से हैं आपके पर्सन। उनका जो जॉब रहेगा वहाँ पे उनको बहुत ही ज़्यादा एक फॉर्मल वे में खुद को रिप्रेजेंट करना पड़ता होगा, हमेशा आयरन क्लॉथ्स पहनते हैं वो, एक, एक ही टाइप का परफ्यूम लगाते होंगे आपके पर्सन, ठीक है। उनको ज़्यादातर परफ्यूम स्किप करना पसंद नहीं है। अगर मीन्स हाँ एक चीज़ दिखा मुझे, आपके जो स्पाउस होंगे ना, उनको शायद परफ्यूम से एलर्जी होगा। मीन्स कभी कभार होता है ना, कुछ लोगों को परफ्यूम का स्मेल टॉलरेट नहीं होता, उनको हेडेक होता है। तो इस तरह की चीज़ें आपके पर्सन के नेचर में रहेगी, ठीक है। लेकिन उनको सिर्फ एक ही परफ्यूम पसंद होगा एंड वो उनको सूट करता होगा, ठीक है। मीन्स एक तरह का स्मेल से उनको एलर्जी नहीं होता होगा and because of that reason आपके पर्सन सिर्फ एक ही टाइप के स्मेल का परफ्यूम वो यूज़ करते होंगे। वो इत्र बोलते हैं शायद उसको, एक तरह का, ठीक है। एंड थोड़े फनी साइड से हैं, means not that joker kind of thing, jolly bubbly type नहीं, लेकिन हाँ जब अपने फ्रेंड्स के साथ होते हैं तब फुल ऑन एंजॉय करते हैं, ठीक है, मजाक मस्ती सब कुछ। uh, लेकिन गाइस जहाँ बात करियर की करा जाए, आपके फ्यूचर स्पाउस करियर लाइफ में बहुत ही ज़्यादा अकड़ू खड़ूस टाइप के हैं, डिसिप्लिन लवर हैं एंड लोग उनसे उनसे बहुत ज़्यादा डरते भी होंगे एंड आपके प्रति बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हो जाएंगे आपके स्पाउस। तो आ, हाँ, क्योंकि प्यार जहाँ होता है वहाँ पे थोड़ी बहुत पॉजिटिवनेस तो रहती ही है। अभी हम बात करते हैं लव मैसेजेस की। तो आपके पर्सन आपको क्या बताना चाहते हैं? तो पहली बात, I am afraid to tell you, okay. तो गाइस एक चीज़ है, आपके पर्सन चाहे कितने भी बड़े दबंग क्यों ना हो अपने करियर लाइफ में, जहाँ पे भी, ठीक है, लेकिन वो आपके सामने आके अपना प्यार जाहिर करने से डरेंगे। एंड सेम चीज़ आपके साइड से भी मुझे दिख रहा है, चाहे आप लड़का हो या लड़की हो। यहाँ पे आग दोनों तरफ लगी है, आप भी उनको पसंद करोगे पहली नज़र में एंड आपके स्पाउस भी पसंद करेंगे आपको पहली नज़र में। तो यहाँ पे दोनों साइड से मुझे थोड़ा डर दिख रहा है, फियर दिख रहा है, जहाँ पे कि आपके पर्सन को डर लग रहा होगा कि वो कैसे आके आपको बताएं, क्योंकि आप थोड़े लोनर साइड से हो, आप किसी से इतना ज़्यादा घुलते नहीं, घुलते मिलते नहीं हो, बातचीत नहीं करते हो एंड आपको डर लगेगा उनके सामने जाके प्रपोज करने के लिए, क्योंकि आपको ऐसा फील होगा कि ये इंसान इतना ज़्यादा खड़ूस एंड दबंग साइड से है, मैं कैसे बताऊं, ठीक है। तो <laughs> थोड़ा तो डर है। I will hug you when I will meet you. तो आपके स्पाउस आपको ये बताना चाहते हैं दैट वो आपको कस के गले लगाना चाहते हैं, क्योंकि guys after your first meeting आपके स्पाउस को आपकी आंखों में दर्द दिखेगा, एक लोनलीनेस दिखेगा and because of that reason after your first meeting आपके जो स्पाउस होंगे वो सोचेंगे कि यार काश मैं अपने दिल की बात ये इंसान को बता पाता एंड उसका दर्द जो है वो बांट पाता या बांट पाती। I will always love you and keep you happy. See, तो यहाँ पे इमोशंस है, प्यार है। आपके स्पाउस आपको हमेशा खुश रखने की कोशिश करेंगे आफ्टर योर मैरिज, वो हमेशा कुछ ना कुछ नया करने की कोशिश करेंगे। I want to hug you. See see यहाँ पे आपके पर्सन आपको गले लगाना चाहते हैं, वो आपका सारा दुख दर्द बांटना चाहते हैं गाइस। यहाँ पे मैंने कुछ सेक्सुअल रेड कार्ड्स भी निकाले हुए हैं। तो पहला है सी, तो गाइस यहाँ पे आपके स्पाउस आपको प्रपोज करना चाहते हैं, रोज़ आपको देना चाहते हैं, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो। ऐसा नहीं है लड़की है तो वो पहला प्रपोज नहीं कर सकती है, आजकल टाइम चेंज हो चुका है। तो आपके जो स्पाउस होंगे या होंगी वो सीरियसली आपके सामने आके अपनी दिल की बात जाहिर करना चाहते हैं, लेकिन उनके मन में थोड़ा डर रहेगा। आप देख सकते हो उस इमेज में वो कितना ज़्यादा डर रहा है। उनको ऐसा फील हो रहा है कि कहीं मेरे, कहीं ये पर्सन मुझे रिजेक्ट ना कर दे, कहीं मेरा दिल ना टूट जाए, लाइक that. कितना प्यार भरा ये कार्ड मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, पता है। देन किंग ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। सी यहाँ पे एक पर्सन दूसरे पर्सन को हक कर रहा है, जो कि मैंने लव मैसेजेस में भी पढ़ा था। आपके पर्सन आपको गले लगाना चाहते हैं गाइस। जिस दिन वो आपको प्रपोज करेंगे ना, उसी दिन वो आपको कस के गले लगा लेंगे, just to show their emotions, just to show their love. वो आपको एक चीज़ बोलेंगे कि आपकी लाइफ में क्या हुआ है पता नहीं मुझे, आप बताना चाहते हो तो बता सकते हो, शेयर करना चाहते हो तो कर सकते हो, लेकिन मैं हूँ आपके साथ, हम दोनों साथ रहेंगे। एंड वही एक लाइन ना आपको आपको ट्रिगर करेगी, मीन्स आपके दिल को छू जाएगी। एक चीज़ है कि आपके स्पाउस को आपके बाल बहुत ज़्यादा पसंद होंगे, चाहे आप लड़का हो या लड़की हो, एंड आपका जो चेस्ट एरिया है वो उनको ट्रिगर करेगा, and they really want kiss on your neck portion. वो आपको लव बाइट्स देना चाहते हैं। आपके हाथ एंड uh, जो स्पर्स जिसे बोलते हैं ना, फीलिंग, फील करना, अगर आप उनको uh, छुओगे ना तो उनको बहुत ही ज़्यादा एक अलग टाइप की फीलिंग आएगी, वो खुद को रोक नहीं पाएंगे। वो एक चीज़ मुझे फील हो रहा है। एंड मे बी जिस दिन आप दोनों एक दूसरे को प्रपोज करोगे उस दिन आप दोनों किस भी कर सकते हो। एंड आपके स्पाउस को आपके लेग्स बड़े ही ज़्यादा सेक्सी लगेंगे, चाहे आप लड़का हो या लड़की हो गाइस। एंड किस तो मुझे दिख रहा है, शादी से पहले तो किसिंग ये सब चीज़ें भर भर के होगा। एंड इंटीमेट मोमेंट शादी से पहले आई डोंट थिंक सो, शादी के बाद ही आप दोनों इंटीमेट हो रहे हो। देन करियर के लिए भी मैंने कुछ कार्ड्स निकाला हुआ है गाइस, तो ये करियर आपका हो सकता है या फिर आपके स्पाउस का हो सकता है, ठीक है। Photographer, writers and authors, teacher और professor, IT engineer, astrologer and dance academy, ठीक है गाइस। तो ये सारे करियर्स आपके हो सकते हैं या फिर आपके होने वाले स्पाउस के हो सकते हैं। आई डोंट नो वाई मैंने सडन दिखा, देखा दैट सर्जन या फिर doctor, surgeon means that heart surgeon, शायद आपके स्पाउस या फिर आप सर्जन uh, या डॉक्टर हो सकते हो। एंड डॉक्टर मुझे दिखा दैट स्किन स्पेशलिस्ट या फिर डेंटिस्ट, हाँ। uh, फिर नेम इनिशियल्स, तो आपके स्पाउस के नेम इनिशियल्स क्या होंगे? उनके जो नाम होगा ना वो वी से शुरू होने के चांसेस है, ओ एल पी R A C and D से आपके पर्सन का नाम जो होगा वो शुरू होता होगा गाइस, ठीक है। एंड आप दोनों का जो पहली मुलाकात होगा ना वो शायद बारह, तेरह, पंद्रह, सत्रह, इक्कीस, पंद्रह, अठारह या फिर तीस तारीख को होने के चांसेस है, ठीक है। क्योंकि गाइस general reading होता है तो कई सारे चीज़ें दिखती है, कुछ पॉइंट्स आपको रेजोनेट करेंगे, कुछ पॉइंट्स किसी और को रेजोनेट करेंगे, ठीक है गाइस। सो ये था रीडिंग आप लोगों के लिए। तो अगर आप लोगों को मेरी जो रीडिंग्स होते हैं वो रेजोनेट करता है या फिर आप लोगों को सुनना ही अच्छा लगता है गाइस, तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, लाइक कर सकते हो एंड शेयर भी कर सकते हो अपने फैमिली, फ्रेंड्स एंड कलीग्स के साथ। सो गाइस सपोर्ट दिखाओ और जितना ज़्यादा हो सके आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते जाओ एंड शेयर भी करो गाइस, ताकि जो हेल्प आप लोगों को मेरे रीडिंग्स के थ्रू मिलती है सेम हेल्प आप लोगों के लव्ड वंस के लाइफ में भी आ जाए। ओके गाइस, और मेरी ब्लेसिंग्स हमेशा आप लोगों के साथ ही रहती है और आगे भी रहेगी। So take care and be safe. Love you all. Thank you. Bye.